नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारी खास पेशकश देख रहे हैं आप मुद्दा, आपके साथ मैं हूं घनश्याम। मुद्दा में आज बात करेंगे चीन की दोहरी चाल की। सीमा विवाद के बीच चीन लगातार खुद को मजबूत करने में जुटा है। बातचीत से मसलों का हल निकालने की बात करने वाले ड्रैगन के इरादे खतरनाक नजर आते हैं। ड्रैगन भारत की सीमा से लगे क्षेत्रों में नए या अपने मौजूदा Airbase का विस्तार करके वायुसेना सुविधाओं को बढ़ा रहा है। खुफिया रिपोर्ट्स में कम से कम सोलह स्थान, जी हां सोलह जगहों की पहचान की गई है, जिनमें लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और यहां तक कि उत्तराखंड के विपरीत भारत नेपाल तिब्बत ट्राई जंक्शन से बहुत दूर नहीं है। इनमें से अधिकांश झिंजियांग प्रांत में है, जो भारत, पाकिस्तान, अफगानिस्तान और रूस के साथ सीमा साझा करता है। यह क्षेत्र लद्दाख के साथ भी सीमा साझा करता है, जो पिछले एक साल से भारत और चीन के बीच सैन्य संघर्ष का केंद्र रहा। ये भी इस क्षेत्र में आता है। अरुणाचल प्रदेश के सामने दो नए हवाई अड्डे भी पाइपलाइन में हैं। चीन पाकिस्तान आर्थिक गलियारा काराकोरम रेंज से होकर गुजरता है। काराकोरम दर्रे के आसपास चीन ने कम से कम पांच हवाई अड्डों होतान, शाचे, काशी, ताशकोगन और यूतियत वांगफंग में सुविधाओं में बढ़ोतरी की है। राजनयिक और सैन्य वाली सैन्य वार्ता जारी रहने के बावजूद चीन उन हवाई अड्डों पर बुनियादी ढांचे को बढ़ा रहा है जिनका इस्तेमाल लद्दाख में कार्रवाई के लिए किया जा सकता है। लद्दाख, हिमाचल और उत्तराखंड के करीब चौदह हजार फीट की ऊंचाई पर अलीगुंसा हवाई अड्डा नागरी प्रांत में शिकाने शहर के करीब है। लद्दाख, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड से निकटता होने के चलते इसे एक रणनीतिक क्षेत्र के रूप में भी देखा जाता है। वहीं चीन तिब्बत में भी लगातार खुद को मजबूत कर रहा है और भारत को घेरने की कोशिश कर रहा है। भारत के साथ सीमा पर चल रहे तनाव के बीच चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने तिब्बत का दौरा किया। सत्ता संभालने के एक दशक बाद जिनपिंग का पहला तिब्बत दौरा है। जिनपिंग ने भारत के अरुणाचल प्रदेश राज्य से सटे चीन के नियंगची शहर का दौरा कर हालात का जायजा लिया। इतना ही नहीं, राष्ट्रपति जिनपिंग ने ब्रह्मपुत्र नदी पर बन रहे बांध का भी निरीक्षण किया। चीन यहां पर दुनिया का सबसे बड़ा बांध बना रहा है, वहीं भारत इसका कड़ा विरोध कर रहा है। पिछले कुछ वर्षों में चीन ने तिब्बत के बौद्ध मठों पर अपना नियंत्रण बढ़ाया है। उत्तराखंड में चमोली जिले के बाड़ाहोती में वास्तविक नियंत्रण रेखा के पास पिथौरागढ़ जिले से लगी चीन सीमा में भारतीय सुरक्षा एजेंसी सतर्क हो गई है। सुरक्षा एजेंसी ने नाभि ढांग से लिपुलेख में भी सतर्कता बढ़ा दी है। दरअसल चीन एल ए सी पर शांति की बात तो करता है, लेकिन अपने वादे पर खरा नहीं उतरता।
कुछ दिन पहले ही विदेश मंत्री एस जयशंकर ने चीनी समकक्ष वांग यी को खरी खरी सुनाई थी। तजाकिस्तान में हुई शंघाई सहयोग संगठन की बैठक से इतर द्विपक्षीय बातचीत हुई थी। विदेश मंत्री ने फरवरी दो हज़ार इक्कीस में बनी सहमति की भी याद दिलाई और कहा कि दोनों सेनाओं के बीच डिसएंगेजमेंट को पूरा किया जाए ताकि एल ए सी पर अभी अनसुलझे पड़े सवालों का हल मिल सके। इसके बाद चीन की तरफ से भी बयान आया था कि वो मुद्दों का हल बातचीत से चाहता है। चीन एक तरफ बातचीत का राग अलाप रहा है, वहीं दूसरी तरफ एल ए सी पर खुद को मजबूत कर रहा है। सवाल यह है कि क्या चीन पर भरोसा किया जा सकता है? आखिर चीन की साजिशों का कैसे जवाब दिया जाए? तो चीन के इस अंदाज और मिजाज को समझने की आज कोशिश है। मेरे साथ दो खास मेहमान जुड़ रहे हैं। मेरे साथ जेके त्रिपाठी साहब जुड़ रहे हैं, पूर्व राजनयिक हैं, साथ ही साथ मेजर जनरल अश्विनी शिवाच चर्चा का हिस्सा है, डिफेंस एक्सपर्ट हैं। आप दोनों का ही बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले त्रिपाठी जी आपके पास आना चाहूंगा। सर, चीन के इस चरित्र को समझे कैसे? चीन कहता कुछ है, करता कुछ है। अब फिलहाल जो दोहरी चाल दिखाई दे रही है, इसके बाद चीन को समझना थोड़ा मुश्किल हो गया है। सर, थोड़ा समझाइए चीन को।
देखिए, मेरे ख्याल से चीन का अगर आप इतिहास देखें तो समझना कोई मुश्किल नहीं है।
हम्म
उन्नीस सौ उनचास में हुई सैनिक कम्युनिस्ट क्रांति के बाद से चीन का यही रवैया रहा है। उसने जिस देश के साथ भी जैसी बात की है, बस जो भी बात किया है वो सिर्फ दिखावे की बात की है। उसके खाने के दांत अलग होते हैं, दिखाने के अलग होते हैं। ये हम कई बार देख चुके हैं। ये हम ये भी देख चुके हैं कि उन्नीस सौ पचास के दशक में भारत ने जबकि चीन भारत ने जबकि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थायी सदस्यता की सिफारिश चीन को की थी, जबकि अमेरिका ने कहा था कि नहीं, भारत को बनाना चाहिए, भारत ने पोलाइटली मना करके चीन को कर दिया था। एक चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये कि चीन हमेशा भारत चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई करता रहा, लेकिन उसके बाद चीन ने उन्नीस सौ बासठ में छुरा भोंका। उसके बाद चीन ने कई बार उन्नीस सौ सड़सठ में, एटीज़ में, नाइन्टीज़ में कई जगहों पे हमें हमारी टोह लेने की कोशिश की, मेजरला, जीपला, नाथुला वगैरह जगहों पे। चीन ने डोकलाम में फिर देखिए वो किया। और अभी हाल में ही आपने देखा कि कल कि पिछले साल जो लद्दाख में बॉर्डर पे तनातनी हुई, उसमें चीन ने कहा कुछ और किया कुछ, और अभी भी डिसएंगेजमेंट के नाम पे थोड़ी सी सेनाएं हटा के फिर भी चीन वैसे ही कर रहा है, फिर से वहाँ पे री एस्टेब्लिशमेंट कर रहा है, वहाँ पे कंसंट्रेट कर रहा है, लद्दाख की सीमा पे ही नहीं बल्कि पूरी भारत से मिली हुई तीन हज़ार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर की सीमा पे।
हम्म
तो हमें ये नहीं कहना चाहिए कि हम चीन को नहीं समझ सकते। हमें निश्चित मेरा मानना है कि हमारे डिफेंस फोर्सेस और हमारे डिप्लोमेसी चीन को बहुत अच्छी तरह समझती है और इसीलिए चीन की हमें बात पे भरोसा नहीं करना चाहिए, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कि with a pinch of salt लेना चाहिए। चीन जो भी कहे, हम बात करें, बात करने में कोई हर्जा नहीं, क्योंकि बात करना ही आखिरी हथियार होता है। बात हम करें, लेकिन बात के साथ साथ हम अपनी डिफेंस की प्रिपेयर्डनेस पूरी रखें, चाक चौबंद पूरी बनी रहे हमारी सेना।
लेकिन त्रिपाठी जी, ऐसे शख्स से बातचीत करके कोई फायदा आपको दिखाई देता है जिसकी नीयत कुछ और है, नियति कुछ और है, चाहता कुछ और है, अंदर कुछ और है, बाहर कुछ और है, फिर इस बातचीत का क्या फायदा रह जाता है त्रिपाठी जी?
देखिए मैं देखिए घनश्याम जी, मैं एक चीज बताऊं, आपके पास ऑप्शंस क्या हैं?
हम्म
अगर आप बात नहीं करेंगे तो क्या ऑप्शन है? Full fledged war, full fledged war जब भी हुई है, जहां भी हुई, जिन बड़े छोटे देशों के बीच में कितने भी विकसित देश रहे हैं, उनकी इकोनॉमी दस साल पीछे चली गई है, सिर्फ अमेरिका को छोड़ करके, क्योंकि अमेरिका की जमीन पे कभी भी युद्ध नहीं हुआ पिछले सौ सालों में। हमारी जमीन पे युद्ध हो रहा है, हमारे और चीन के बीच में बॉर्डर पे युद्ध होगा तो उसमें हमारी और चीन दोनों की इकोनॉमी दस साल पीछे चली जाएगी। और जैसे देखिए, एक बहुत बड़ी कहावत है अंग्रेजी की कि war does not decide who is right but war decides who is left. जो बच गए वही इसी का निर्णय करता है।
हम्म
तो अंत में भी देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, प्रथम विश्व युद्ध हुआ, उसके बाद तमाम तनातनी हुई, कई युद्ध हुए, अभी हाल में ही नगोर्नो काराबाख का हुआ। सबके बाद क्या होता है कि युद्ध के बाद फिर से लोग अक्रॉस the table बैठ करके बातचीत करते हैं। तो बातचीत तो आपको करना ही होगा, ये जानते हुए भी कि ये बदमाश है, ये अपनी बात का इनका इनकी बात का भरोसा नहीं, तब भी तब भी देश एक दूसरे के साथ बात करते हैं। और हमें इसलिए बात करने से गुरेज नहीं करना चाहिए कि हम पड़ोसी हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि हम खाली बातचीत के भरोसे बैठे रहें।
ठीक है
हमें चाहिए कि हम अपनी डिफेंस प्रिपेयर्डनेस पूरी रखें, इसके साथ ही साथ डिप्लोमेटिकली।
ठीक है, तो सिर्फ बातचीत के भरोसे नहीं बैठा जाना चाहिए, की पॉइंट ये निकल के सामने आता है। तो सिवाच साहब, क्या चीन ऐसा है जिस पर हम यकीन कर पाए? क्योंकि अभी त्रिपाठी जी भी कह रहे हैं कि देखिए बातचीत के अलावा कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है, तो बातचीत के साथ साथ ये भरोसा कैसे कायम होगा चीन पे?
और देखो घनश्याम, भरोसा कायम करने का एक ही तरीका है, अगर आप उसके साथ इक्वली स्ट्रांग हो जाते हो तो चीन के साथ लड़ाई होने के चांसेस बहुत कम है।
हम्म
अगर चीन से आप बहुत कमज़ोर हो तो चीन आपको दबाएगा, और ये सच्चाई है। और इसीलिए जिस प्रकार से चीन ने अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर लिया है लद्दाख से लेकर अरुणाचल तक, भारत को उसको अभी कैचअप करना पड़ेगा और भारत अब फास्ट कैचअप कर रहा है। लास्ट दस साल में भारत ने काफ़ी हद तक अपनी सड़कें, रोड्स और अपने ब्रिजेस, रेलवे ट्रैक बनाए हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल तक।
उससे हमारा अभी काफी बढ़ोतरी हो रही है, मगर फिर भी चीन जो है वो और जोरों से लग गया है। अगर आप देखें जिस तरीके से तीन चार पॉइंट हैं जो बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक तो जिस प्रकार से अभी जो शी जिनपिंग न्यांगचिंग में पहुंचे हैं अभी दो चार दिन पहले, वो एक प्रकार आपको ध्यान देने वाली बात है कि वो एक एयरफील्ड भी बना है और वहां पर वो जो टाउन है वो करीब करीब बीस किलोमीटर ही है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से, और वो अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा है। वहां पर बुलेट ट्रेन भी बना दी लासा से लेकर वहां तक। इसका मतलब अगर लड़ाई शुरू होती है तो उसकी जो मोबिलाइजेशन है ट्रुप्स की वो तीन चार घंटे में हो सकती है अरुणाचल प्रदेश, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और अब क्या कर रहा है जो चीन, पूरा अरुणाचल से लेके लद्दाख तक पाँच सौ से ज्यादा इन्होंने गांव बनाए हैं जो कि मॉडर्न विलेज है विद ऑल एमिनिटीज। वो गांव नहीं है बल्कि वो एक प्रकार से आपकी पोस्टें हैं जो कि लड़ाई के अंदर इस्तेमाल की जाएगी। तो ये भी एक कर रहा है। तीसरा ये क्या कर रहा है कि जिस प्रकार से इसके पूरे के पूरे एयरफील्ड्स हैं लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास, चाहे वो लद्दाख में, चाहे वो सेंट्रल सेक्टर में, बाराहोटी के सामने या वो अरुणाचल के सामने, उनको अपग्रेड कर रहा है। उसका रीजन क्या है कि उसको मालूम है कि भारत को इसके एयरफील्ड में एज है, क्योंकि इसके एयरफील्ड की हाइट ज्यादा है तो एयरक्राफ्ट पेलोड कैरी नहीं कर सकते, इसलिए इन्होंने एयरफील्ड को लंबा कर दिया है जिससे वो ज्यादा पेलोड कैरी कर सके। तो ये भी अभी कार्रवाई कर रहा है चीन। और चीन ने क्या किया है एक और, जब उसने देखा है कि गलवान के अंदर उसके जवान वेल प्रिपेयर्ड नहीं थे, क्योंकि वो हाइट में नहीं लड़ सकते, इतनी ठंड में नहीं रह सकते, और अभी उन्होंने जैसे भारत ने स्पेशल फ्रंटियर फोर्स की है, अभी ये जो तिब्बत के हैं उनको प्रेशराइज कर रहे हैं कि हर घर से एक जो है फौज के अंदर पी एल ए के अंदर भर्ती होगा, क्योंकि उनको लगता है कि ये जो हैं लड़ सकते हैं क्योंकि इसी इलाके के रहने वाले हैं और ये जो हाइट में भी रह सकते हैं और कोल्ड टेम्परेचर में।
हम्म
वो अलग बात है कि किस हद तक जो टिबेटन का ये लॉयल्टी जीत पाएंगे, क्योंकि टिबेटन की लॉयल्टी अभी भी दलाई लामा पे है। तो ऐसे में हमें ये देखना पड़ेगा जिस प्रकार से चीन तैयारी कर रहा है, you know मुंह पे तो राम राम और बगल में छुरी वाला काम है, क्योंकि अगर आप देखें कि जो लद्दाख के अंदर हमारी बातचीत हुई उसमें तीन फेजेस के अंदर डिसएंगेजमेंट होनी थी।
hmm एग्जैक्टली। हम्म
फेज वन में होनी थी नॉर्थ और साउथ पंगेंगसो में, फेज टू में होनी थी गोगरा हॉट स्प्रिंग और फेज थ्री में होनी थी डेप्सांग।
हम्म
जैसे ही फेज वन खत्म हुआ और हमने अपना क्लास रेंज जो हमारा ट्रम्प कार्ड था उसको वकेट कर दिया, चीन जो है अभी ना गोगरा ना हॉट स्प्रिंग और ना डेप्सांग से जाने को लिए तैयार है, ना डिसएंगेजमेंट और ना ये आप कहते हो कि ये एक प्रकार से ट्रुप्स को यहाँ से भेजे, वो नहीं कार्रवाई कर रहा।
हम्म ठीक है, ठीक है,
क्यों? क्योंकि उसको लगता है कि उसने एक प्रेशर डालना है भारत के ऊपर।
जी जी जी,
और भारत की मुझे लगता है ये स्ट्रेटेजिक मिस्टेक रही है कि हमने क्लास रेंज को फेज वन में नहीं वेकेट करना था।
हम्म
अब हमारे पास कोई भी लीवे नहीं रह गया है। मगर ये अलग बात है कि भारत अब वेल प्रिपेयर्ड है। भारत के पास एक प्रकार से जो मिरर डिप्लॉयमेंट है, जो ट्रुप्स गए थे लद्दाख में वो वहीं हैं, उनका इंफ्रास्ट्रक्चर भी बन गया है। हमने अपने फौज के जो तरीके अपग्रेड कर दिए हैं और उसके साथ साथ भारत का जो एयरफोर्स है और नेवी, वो एक प्रकार से काउंटर पंच है। वो इसलिए क्योंकि जो एयर रफेल आने के बाद भारत की एयर पावर की शक्ति बढ़ गई है। रफेल भी है, Sukhoi thirty M K I, MiG twenty nine, Mirage two thousand, Jaguar और फिर अपाचे अटैक हेलीकॉप्टर। तो उससे भी चीन ने क्या किया है कि ज्यादा से ज्यादा वो अपने एयरफील्ड बना रहा है एल ए सी के काउंटर करने के लिए, क्योंकि जो उनका एरोप्लेन है टी फाइव वो अभी भी स्टेल्थ एयरक्राफ्ट जिसके बारे में बोलते हैं वो है नहीं।
ठीक है। तो ड्रैगन की इन चालबाजियों को आज समझने का प्रयास है चीन की, जो लगातार अपना विस्तार बढ़ाता जा रहा है।
और नेवी।
बात करता है दोस्ती की, बात करता है सहमति की, बात बातचीत की होती है, लेकिन उसके इतर उसकी तैयारियों का जो इजाफा है वो कई और संकेत भी देते हैं। और इन्हीं संकेतों को समझने की कोशिश में बेहद खास मेहमान लगातार पैनल में मेरे साथ बने हुए हैं। त्रिपाठी जी, ब्रेक से पहले तिब्बत की बात हो रही थी। सर, तिब्बत में चीन का खुद को मजबूत करना, इसे आप कैसे देखते हैं, खासकर भारत के कॉन्टेक्स्ट में, और चाइनीज प्रेसिडेंट का वहां का दौरा, सर इसे भी जरा समझाइए।
देखिए, चाइनीज प्रेसिडेंट का जो दौरा है वो कोई बहुत इतनी बड़ी चीज नहीं है, इसलिए कि वो कह सकते हैं कि वो अपने क्षेत्र में दौरा कर रहे हैं, भले ही हम ये कहते हैं कि वो क्षेत्र डिस्प्यूटेड है और वो वो एक स्वतंत्र देश है जिसको चीन नहीं मानता।
हम्म हम्म
और ये भी है कि जब शी जिनपिंग वाइस प्रेसिडेंट थे तो दो हज़ार दस में उन्होंने दौरा किया था वहाँ का, और पहले के लोग भी वहाँ चीनी नेता दौरा करते रहे। लेकिन ये टाइमिंग आप देखिए, टाइमिंग बहुत महत्व की है।
हम्म
टाइमिंग इसलिए महत्व की है कि ये दौरा देखिए, वैसे तो मार्च में जो है फाइव ईयर प्लान में ये डिसाइड कर दिया गया था कि निंगजी निंगजी के पास जो है वो बहुत बड़ा डैम बनेगा, जो कि थ्री गॉर्ज डैम से भी तीन गुना होगा, जिसके सतहत्तर गीगाबाइट की पावर होगी।
हम्म
तो ये तो डिसाइड कर दिया गया था, उसका निरीक्षण करने पहुंचे हैं और वो एक सौ चौंसठ किलोमीटर की सॉरी तीन सौ किलोमीटर की जो रेलवे लाइन है उसके लिए पहुंचे। लेकिन सम, समय आप देखिए, टाइमिंग जो मैं कह रहा हूँ कि टाइमिंग ये है कि अभी जब दलाई लामा के जन्मदिन पे भारत और चीन के सैनिक एक दूसरे के आमने सामने हुए थे, जिंदाबाद मुर्दाबाद के नारे लगे थे, उसके बाद अमेरिकी अमेरिका ने चीन को तिब्बत के बारे में, दलाई लामा के बारे में चेतावनी दी। चीन ने ये कहा कि दलाई लामा का सक्सेसर चीनी सरकार नियुक्त करेगी। यूनाइटेड नेशंस में इसमें प्रस्ताव पास हुआ चीन के विरोध में। इस सब के चलते चीन अब ये दिखाना चाहता है, इसी के दौरान चीन के राष्ट्रपति वहां गए, ये दिखाना चाहते हैं कि देखिए यहाँ पर हमारी संप्रभुता कायम है और किसी की हिम्मत नहीं होनी चाहिए कि कुछ कहे। आपको याद होगा जब सौवीं वर्षगांठ थी सी पी सी की, तो उस वक्त शी जिनपिंग ने बिना नाम लिए ये कहा था। हालांकि उनका इशारा सिर्फ ता, ताइवान की तरफ नहीं था, ताइवान के परिप्रेक्ष्य में उन्होंने कहा था कि हम टू नेशन थ्योरी नहीं वो करते, लेकिन उनका इशारा परोक्ष रूप में तिब्बत के पास साथ भी था, जब उन्होंने कहा था कि कोई हमें आंख दिखाएगा तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो चीन की ये तो पहले की सोची समझी नहीं थी। और आप देख लीजिए कि चीन जो है, एक यहाँ पे फर्क हमारे और चीन के बीच में मैं बता देना चाहता हूँ, हमारी नीतियाँ उतनी लंबे दौर तक के लिए लॉन्ग टर्म नहीं होती है। चीन की ये जो बनाने की नीति है डैम, चीन कह रहा है कि इस डैम से क्या होगा कि उन्नीस सौ तीस तक कार्बन कार्बन उत्सर्जन चीन का जो पीक पे हो जाएगा, उसके बाद से इस इस डैम की वजह से दो हज़ार पचास तक सॉरी दो हज़ार पचास तक चीन कार्बन उत्सर्जन में जीरो की वो टारगेट कायम कर सकेगा।
हम्म हम्म
तो चीन तीस साल पहले की बात, तीस साल बाद की बात सोच रहा है, और इस चीन का हर एक कदम इसीलिए प्री मेडिटेटेड पहले से सोचा हुआ होता है।
जी
इसीलिए मैं फिर से कहता हूं कि हमें चीन पे भरोसा नहीं करना चाहिए और हमें भी अपने ऐसे वो कदम उठाने चाहिए जो लॉन्ग टर्म में हो।
ठीक है सर, जी ठीक है। तो चीन पे भरोसा नहीं करना चाहिए, ये सबसे बड़ा मूल मंत्र है। इसको ध्यान में रखते हुए सारी बातों को आगे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। सिवाच साहब, भारत की सीमा से लगे क्षेत्रों में या फिर नए क्षेत्रों में जो Airbase का विस्तार ड्रैगन कर रहा है सर, इस विस्तार को कितने खतरनाक तरीके से हम देख सकते हैं, इसको कैसे समझें और इससे बचने का उपाय क्या हो सकता है?
देखो घनश्याम, बिल्कुल जैसे एम्बेसडर साहब भी बता रहे थे, इसमें कोई शक नहीं कि जो चीन है वो जोरों से अपना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है पूरा लद्दाख से अरुणाचल प्रदेश, और ये पहले भी कर रहा था, मगर अभी इसको जब से गलवान और ईस्टर्न लद्दाख में हमारे साथ मुठभेड़ हुई है तो कुछ एक इसने बड़ी करेक्शन की है।
हम्म
एक तो जो मैं बता रहा था कि एयरफील्ड को अपग्रेड कर रहा है, पूरी करीब करीब डेढ़ सौ एयरफील्ड हैं जो नज़दीक हैं, क्योंकि चीन को मालूम है कि उसकी जो हाई एल्टीट्यूड में एयरफील्ड पेलोड कम ले जाएंगे एयरक्राफ्ट तो उनकी लेंथ बढ़ा रहे। सेकंड क्या है, ये जो पहले इसके गैरिजन होते थे पचास से साठ किलोमीटर दूर होते थे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, अब उनको भी उसने बहुत शिफ्ट कर दिया है।
हम्म हम्म
ये जो एक प्रकार से इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहा है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, इसका मतलब जो उसके जवान हैं वो वहां पर रह पाएंगे उस हाइट में और उस टेम्परेचर में। और तीसरा, जैसे मैंने बताया था कि अभी वो अपनी ग्रिप तिब्बत पे और तेज कर रहा है और उसने कहीं ना कहीं रियलाइज किया है कि तिब्बतन सबसे अच्छे फाइटर्स हैं अगर वो इस इलाके में लड़ते हैं। तो इसको मद्देनजर रखते हुए अभी वो तिब्बतन को बाय फोर्स चेंज करने की कोशिश कर रहा है कि वो भी फौज के अंदर एक प्रकार से आए। और इसी चौथी बात वो जो इम्पोर्टेंट कार्रवाई कर रहा है, जो वो कर रहा है कि आप ये जो गांव हैं, मॉडर्न विलेज जिसको बोल रहा है, वो बढ़ा रहा है पाँच सौ से लेकर छह सौ, बिल्कुल साथ साथ लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में, जो कि लड़ाई के दौरान में एक प्रकार से लॉन्च पैड का काम करेंगे। और ये भी कार्रवाई। और चौथा, वो डेमोग्राफिक पैटर्न चेंज कर रहा है, ज्यादा से ज्यादा हान पॉपुलेशन को भी सेटल डाउन करने की कर रहा है आपका तिब्बत में। अभी हो क्या रहा है, भारत ने भी अभी जोरों से अपनी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप की है और कैपेसिटी बिल्डिंग बनाई है। अभी तक हमारा फोकस जो था वो था पाकिस्तान की तरफ, अब हमारा फोकस पाकिस्तान की बजाय चीन की तरफ हो गया नदर्न बॉर्डर पे। जो हमारी स्ट्राइक कोर भी थी, जो तीन स्ट्राइक कोर हमने पाकिस्तान की तरफ लगा रखी थी, अब उसके भी एक स्ट्राइक कोर हमने चीन की तरफ और एक स्ट्राइक कोर हमने रेज की है, जिसको सेवेंटी। कहने का मतलब यह है फोकस अभी हमने चीन की तरफ किया है, क्योंकि आने वाले समय में चीन जो है एक बहुत बड़ा खतरा उभरेगा। और अब जिस प्रकार से हमने एक दो शब्दों में बहुत बताया है, इसको काउंटर करने का तरीका हमें एक नेवी से भी बहुत हुआ है कि जो हमारी इंडियन ओशन के अंदर हमारी भारत की नेवी है, जिसमें एयरक्राफ्ट कैरियर भी एक विक्रम देता है कि हमारे अंदर काबिलियत है कि हम इसको चोक कर सकते हैं मलक्का स्टेट में।
जी हम्म
अगर लड़ाई होती है तो इसको इसका जो ट्रेड है उसको हम चोक कर सकते हैं, और इसके बाद ऑयल सत्तर दिन से ज्यादा नहीं, ये भी डर है उसको। और दूसरा डर जो उसको सता रहा है ये क्वाड का।
हम्म
जब से हमने ये क्वाड के ऊपर बातचीत स्टार्ट हुई है तो कहीं ना कहीं डर है चीन को कि ये क्वाड कहीं आने वाले टाइम में मिलिटराइजेशन तो नहीं हो जाएगा।
हम्म
भारत, अमेरिका, रूस और जापान का जो समूह है, इससे थोड़ा डर है, क्योंकि चीन बार बार उसके बारे में बोलता है।
ठीक है ठीक है सर, तो तमाम बातों के बीच दो हज़ार इक्कीस में जो बात डिसएंगेजमेंट की की गई थी वो भी चीन को याद रखनी चाहिए और उसे याद दिलाया भी जा रहा है।
तो
बहुत शुक्रिया सर, मुद्दा में मेरे पास समय इतना ही। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने समय निकाला, चर्चा में जुड़े, अपनी राय रखी। तो चीन की साजिशों को कैसे भारत समझेगा और कैसे उसका जवाब देगा, इस पर मंथन का दौर जारी है और चीन की हर चालबाजी का जवाब देने के लिए भारत अपने आप में बहुत सक्षम है। मुद्दा में आज बस इतना ही। आप देखते रहिए एपीएन। नमस्कार।